अगर आप भी एक पैन कार्ड धारक हैं, आपने अभी तक अपने पैन कार्ड से आधार कार्ड को लिंक नहीं करा है तो आपके लिए बड़ी खुशखबरी जारी कर दी गई है। जी हाँ, पैन कार्ड से आधार कार्ड को लिंक करने की अंतिम तिथि में बढ़ोतरी कर दी गई है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि अगर आप पैन कार्ड को आधार से लिंक नहीं कराएंगे तो आपको भारी जुर्माना देना होगा और साथ ही आपका जो पैन कार्ड है वह भी निष्क्रिय कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर अंतिम तिथि में बढ़ोतरी कर दी गई है। साथ ही कुछ व्यक्तियों को छूट भी दी गई है, जिसके बारे में हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं। अगर आप भी जानना चाहते हैं कि क्या छूट दी गई है और कितनी अंतिम तिथि बढ़ाई गई है तो बने रहेगा हमारे साथ, अंत तक वीडियो देखते रहेगा। लाइव आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर हम दिखाने जा रहे हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे हमारा छोटा सा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए चलते हैं सीधे ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो जैसे ही आप यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं 30 सितंबर 2023 जो है वह अंतिम तिथि में बढ़ोतरी कर दी गई है। यानी कि जो 31 मार्च को निर्धारित किया गया था अब उसे बढ़ाकर 30 सितंबर कर दिया गया है। जैसे आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो नीचे स्क्रॉल करने के उपरांत आप यहाँ पर देखेंगे अपडेट, लेटेस्ट अपडेट का आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा, जो कि 29 मार्च 2023 को यह नोटिफिकेशन जारी किया था। अब दोस्तों अगर आप इसे रीड करना चाहते हैं तो न्यू के आप आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो नेक्स्ट पेज है वह ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं जो अंतिम तिथि बढ़ाई गई है वह 30 सितंबर 2023 अभी निर्धारित की गई है। अगर आपने अभी तक अपने पैन कार्ड से आधार कार्ड को लिंक नहीं कराया है तो आप करा लीजिए, अन्यथा आप पर जो है दोस्तों दस हज़ार रुपये तक का जुर्माना लगेगा। जी हाँ, अभी जो आपको तिथि दी गई है वह 30 सितंबर, 30 सितंबर तक आपका जो है पैन कार्ड वह निष्क्रिय नहीं किया जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपका पैन कार्ड निष्क्रिय कर दिया जाएगा अगर आप अपने पैन कार्ड से आधार को लिंक नहीं कराते हैं तो। आप छूट किसे दी गई है उसके बारे में भी हम आपको बता देते हैं। उससे पहले आपको बताना चाहेंगे कि अगर आप दोस्तों इसको रीड करना चाहते हैं तो रेफर यहाँ पर नोटिफिकेशन दिया गया है, रेफर नोटिफिकेशन, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो नेक्स्ट पेज है दोस्तों, जो आपका नोटिफिकेशन है वह डाउनलोड हो जाएगा इस प्रकार से, और आप दोस्तों उसको देख पाएंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो इनकम टैक्स की तरफ से, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से नोटिफिकेशन जारी किया गया है, वह आप यहाँ पर देख सकते हैं। आप नीचे स्क्रॉल करेंगे दोस्तों तो आप यहाँ पर इसको पूरा रीड कर सकते हैं और जान सकते हैं कि जो 31 मार्च तिथि निर्धारित की गई थी वह अब बढ़ाकर 30 सितंबर 2023 कर दी गई है। साथ ही इसमें काफ़ी व्यक्तियों को छूट भी दी गई है। कुछ राज्य ऐसे हैं जिन्हें यह कार्य नहीं कराना है, यानी कि अगर वह यह कार्य नहीं कराते हैं तब भी उन्हें कोई दिक्कत नहीं है और न ही उन पर कोई जुर्माना लगेगा। जैसे कि आपका असम है और दोस्तों आपका मेघालय है और आपका जम्मू और कश्मीर है। इन राज्यों के जो व्यक्ति है अगर अपने पैन कार्ड से आधार कार्ड को लिंक ना कराएँ तभी उन्हें कोई परेशानी नहीं होगी, नहीं उन पर कोई चार्ज लगेगा। साथ ही जो एन आर आईज हैं उन्हें भी यह कार्य कराने की आवश्यकता नहीं है। साथ ही तीसरे नंबर पर आता है आपका जो भारत देश में रह रहे हैं लेकिन भारत देश के निवासी नहीं हैं, तो उन व्यक्तियों को भी यह कार्य नहीं कराना है। अगर वह यह नहीं कराते हैं तब भी उन पर कोई चार्ज नहीं लगेगा। अदरवाइज जो और सभी व्यक्ति हैं पूरे देश के जो राज्य हैं, तीन राज्यों को छोड़कर जो हमने आपको बताए हैं, उन सभी को यह जो कार्य है करना होगा। ठीक है दोस्तों, आप अब अंतिम तिथि से पहले यह कार्य करा लीजिए। आपको यहाँ पर करीब तीन महीने का समय मिल चुका है, जितना जल्दी हो सके आप यह कार्य करा लें, अन्यथा दोस्तों आपको भारी जुर्माना भी उठाना पड़ सकता है। अभी हाल ही में एक हज़ार रुपये का जुर्माना देना पड़ रहा है। हो सकता है कि दोस्तों आपका जुर्माना आगे बढ़ा दिया जाए या पंद्रह सौ रुपये कर दिया जाए या फिर दोस्तों आपका यह दो हज़ार रुपये कर दिया जाए। यानी कि यहाँ पर बताया गया है कि दस हज़ार रुपये तक का आपका जो जुर्माना है वह आप पर लग सकता है अगर आपका पैन कार्ड निष्क्रिय कर दिया जाता है। आप अगर अपने पैन कार्ड को दोबारा से चालू कराएंगे तो आपको दस हज़ार रुपये तक का जुर्माना भुगतना पड़ सकता है। यह कार्य आप किसी भी नज़दीकी जनसेवा केंद्र पर जाकर करा सकते हैं या फिर आप अपने मोबाइल से भी कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। आई होप आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं कि आपका पैन कार्ड आधार कार्ड से लिंक है या फिर नहीं, आपको लिंक आधार स्टेटस पर क्लिक कर देना है। अगर आप दोस्तों अपना पैन कार्ड से आधार कार्ड को लिंक करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर लिंक आधार पर भी क्लिक कर सकते हैं। हालांकि आप दोस्तों जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ से भी ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जैसे कि आप स्क्रीन पर दोस्तों अब देख पाएंगे। यहाँ पर आपको कुछ सेकंड का वेट करना पड़ सकता है। आप घर बैठे ही बिल्कुल मुफ्त में यह कार्य कर सकते हैं, यानी कि आपको केवल एक हज़ार रुपये का जुर्माना देना पड़ेगा और अदरवाइज आपको कोई भी पैसा देना नहीं पड़ेगा। अगर आप किसी सी एस सी केंद्र पर जाते हैं तो करीबन आपको यहाँ वहाँ पर सौ रुपये जो है दोस्तों, सौ रुपये आपको देने पड़ेंगे, तब आपका जो पैन कार्ड है वह आधार से लिंक होगा और एक हज़ार रुपये आपके अलग से काटे जाएंगे।
तो जैसे आप वहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जहाँ पर आपको अपने पैन कार्ड नंबर और आधार कार्ड नंबर को दर्ज करना होगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपको सबमिट कर देना, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पाते हैं, यहाँ पर आपको पैन कार्ड नंबर देना है, यहाँ पर आधार कार्ड नंबर देना है। उसके बाद आपको दोस्तों सबमिट के ऑप्शन पर जो है क्लिक कर देना है। ठीक है, यहाँ पर आपका जो है व्यू लिंक आधार स्टेटस का ऑप्शन आ जाएगा ब्लू कलर में, आपको यहाँ पर फिर क्लिक कर देना है। जब दोस्तों आपका यहाँ पर पैन कार्ड और आधार कार्ड नंबर डल जाएगा तो यहाँ पर आपका यह जो ऑप्शन है वह शो हो जाएगा। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। आई होप आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।